ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। अहम खबरों पर एक नज़र। बरोज जुमा बेलगाम शहर के आरटीओ दफ्तर के करीब कांग्रेस भवन का इफ्तिताही इजलास अमल में आया। इफ्तिताही इजलास साबिक वज़ीर आला सिद्धरामय्या और कांग्रेस पार्टी के रियासती सदर जनाब डी के शिवकुमार के हाथों अमल में आया। वैसे तो दफ्तर की इफ्तिताह के साथ आने वाले इंतखाबात के लिए भी मनसूबाबंदी के तौर पर देखा जा रहा है। सहाफियों से बात करते हुए डी के शिवकुमार ने कहा कि बेलगाम से एमपी सुरेश अंगड़ी की मौत के बाद अब बेलगाम के लिए फिर से एमपी चुनाव हो सकते हैं, पर फिलहाल शिरा और आरआर नगर के लिए इंतखाबात हो सकते हैं। कांग्रेस की जानिब से अब तक किसे उम्मीदवारी दी जाए इसका फैसला नहीं लिया गया, लिहाजा बेलगाम के लिए भी ख्वाहिशमंद हजरात अर्जी दाखिल कर सकते हैं, जिस पर पार्टी गौर व फिक्र करेगी और फैसला लेगी। बेलगाम लोकसभा उम्मीदवारी पर काफी तवील फहरिस्त हो सकती है। पिछली मर्तबा साधनवर तीन लाख से भी ज्यादा वोटों से शिकस्त खा चुके थे। 2014 के इंतखाबात में लक्ष्मी हेब्बलकर ने बेहतर मुजाहरा किया था, जिन्हें महज सत्तर हजार वोटों से शिकस्त खानी पड़ी थी। पिछले रुकन असेंबली के इंतखाबात में लक्ष्मी हेब्बलकर ने तारीखी जीत हासिल करते हुए अपनी मकबूलियत को कायम रखा। हो सकता है कि इसी के मद्देनजर लक्ष्मी हेब्बलकर को ही यह मौका हासिल हो सकता है। सुरेश अंगड़ी की पिछली जीत को मोदी लहर के तौर पर भी देखा जा सकता है। लिहाजा अब तस्वीर बदल चुकी है। पूरे मुल्क में मोदी हुकूमत के खिलाफ माहौल बनता दिखाई दे रहा है। वहीं दूसरी ओर राहुल गांधी पर हाथरस मामले को लेकर योगी हुकूमत की ज्यादती का फायदा भी कांग्रेस को हो सकता है। किसान मुखालिफ बिल, महंगाई, लॉकडाउन जैसे तमाम फैसले गलत साबित हुए हैं और रियासती हुकूमत भी किसानों को लेकर संजीदा नजर नहीं आ रही। तो कोरोना को काबू पाने में मोदी हुकूमत या येडियूरप्पा हुकूमत भी नाकाम हो चुके, जिसका फायदा कांग्रेस को हो सकता है। बाबरी मस्जिद शहादत के मुजरिमों को बाइज्जत रिहा करने में भी भाजपा का दबाव अदालतों पर होने की बात कही जा रही है, जिसका फायदा बिहार, कर्नाटक, बंगाल के इंतखाबात में लेने का मंसूबा शायद भाजपा कर रही थी, पर इनकी यह मेहनत कहीं तो हाथरस मामले की वजह से नाकाम होती दिखाई दे रही है। क्या कांग्रेस को इसका फायदा हो सकता है? बेलगाम कांग्रेस भवन की इफ्तिताह सियासी मंसूबे की शुरुआत है, इसे अच्छी शुरुआत भी कह सकते हैं, पर जैसे वक्त आगे बढ़ता जाता है हालात भी बदलते हैं। भाजपा यूं ही आसानी से हुकूमत छोड़ने वाली नहीं है। मजहबी नफरत का एजेंडा इनके पास तो हमेशा के लिए है, जिसके जरिए अब तक तो कामयाबी हासिल हुई है। बंद कारोबार, बंद फैक्ट्रियां, ज़मीन में धसी मईशत, बेहाल ताजीर अब सोचने पर भी मजबूर हो रहे। बाबरी मस्जिद राम मंदिर मसले को जितना भुनाना चाहते थे इतना इसका फ़ायदा तो भाजपा ने ले ही लिया है। अब इनके पास कोई मजबूत एजेंडा तो नहीं है। हिंदू राष्ट्र के एजेंडे का कितना असर हो सकता है, यह मौजू बहस के लिए ठीक है, पर क्या भूखी जनता को दो वक्त की रोटी के मसले से बढ़कर हिंदू राष्ट्र का एजेंडा हो सकता है या इसके हिंदू राष्ट्र के एजेंडे को अहम समझेगी, यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा। पर इतना ज़रूर है कि कांग्रेस को मौका है कि हकीकत से अवाम को आगाह करे और असल चुनौती जो कांग्रेस को है वो है अंदरूनी इख्तलाफात की। कांग्रेस अंदरूनी इख्तलाफात से बाहर आकर पार्टी के लिए काम करे। हो सकता है आज भी बेलगाम कांग्रेस हो या रियासती कांग्रेस में इख्तलाफ की आग सुलग रही है। अंदरूनी इख्तलाफात आज भी हैं और इन्हीं आपसी इख्तलाफात को लेकर आपसी खलीशों साजिशों की वजह से जीतने की सीटों से भी कांग्रेस को हाथ धोना पड़ा था। अब डी के शिवकुमार और सतीश जारकीहोली ने कमान तो संभाली है, पर क्या इख्तलाफात को ख़त्म करने में दोनों कायद कामयाब होंगे या नाकाम? क्योंकि कुछ लोग किसी के चाहने वाले हैं तो किसी के नापसंद है। ज़ाहिरी मोहब्बत तो नज़र आ रही है, करीब बैठे हुए तो बज़ाहिर दिख रहे हैं, पर दिलों में आपसी नफरत एक बार कांग्रेस को फिर डुबो देगी क्या? सियासत मतलब ही लोगों का गिरोह होता है। जब किसी को ओहदा हासिल नहीं होता तो वह पार्टी के बेहतरी के लिए सब्र के घूंट पीने की बजाय पार्टी को ही गिराकर दूसरे खेमे में चला जाता है, जिसका तजुर्बा हम सबको है। अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि भारत की सियासत का अब यह उसूल बना हुआ है कि पार्टियों को बदलना, कौन कब किस पार्टी में जाकर तख्ता ही बदल लेता है। लिहाजा रियासती या मरकजी कांग्रेस मुल्क की सतह पर भाजपा विरोधी माहौल का फायदा उठाएगी या फिर भाजपा कोई और नया फार्मूला निकालकर कांग्रेस के मंसूबों पर पानी फेर देगी, यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा। आखिर डबल मर्डर कत्ल मामले का हुआ खुलासा। पिछले 26 सितंबर को हुए दो खातून के कत्ल के मामले से सारा शहर हिल गया था। दो खातून शाम को ब्रह्मदेव मंदिर मच्छे के करीब से जा रही थी। अचानक दो नौजवान मोटरसाइकिल पर आते हैं और मिर्च की पाउडर को आंखों में फेंक कर तेज हथियारों से बेरहमी से कत्ल कर देते। इस मामले का मौजू कई दिनों तक शहर में जेर बहस रहा। लिहाजा बेलगाम रूरल पुलिस की जानिब से सिर्फ पांच दिन में कातिलों की तलाश की गई और इन्हें जेर बंद किया गया। आखिर इस कत्ल के पीछे क्या वजह होगी, ऐसा सवाल अक्सर किया जा रहा था। हासिल इत्तला के मुताबिक गैर अखलाकी रिश्ते यानी कि अनैतिक संबंध जिसे कहा जाता है की वजह से कत्ल होने की बात सामने है। लिहाजा इन दो खातूनों के कत्ल के इल्ज़ाम में कुल पांच लोगों को गिरफ्तार किया गया, जिसमें अहम किरदार निभाने वाली खातून जिसे मास्टरमाइंड कहा जाता है, उस कल्पना को भी गिरफ्तार किया है। कल्पना नामी खातून ने अपने आशिक का इंतकाम लेने के लिए इस कत्ल की साजिश रची थी। कत्ल एक का ही करना था, पर सहेली को बचाने की कोशिश में आखिर नाहक दूसरी को भी जान गंवानी पड़ी थी। कत्ल के बाद रोहिणी के वालिद रामचंद्र कांबळे ने बेलगाम रूरल पुलिस थाने में फरियाद दर्ज कराई, जिसके लिए पुलिस महकमा ने तीन मखसूस तहकीकी दस्तों को तैयार किया और कातिलों को गिरफ्तार किया। रोहिणी और राजेश्वरी का कत्ल किया गया था। रोहिणी के शौहर का कल्पना से काफी पुराना याराना था। रोहिणी के शौहर ने कल्पना से दो से तीन लाख रुपए रकम ली थी। इन्हीं ताल्लुकात के दौरान गंगाप्पा और प्रशांत हुलमनी ने रोहिणी से सात महीने पहले शादी की। अब रोहिणी हामिला थी, जाहिर है। इसके बाद कल्पना प्रशांत से बार बार अपने पैसों को लेकर मिलने की कोशिश करने लगी, पर प्रशांत ने ज्यादा तवज्जो नहीं दी। मुझे धोखा देकर दूसरी शादी की, इसका गुस्सा कल्पना को था, लिहाजा अब इंतकाम के आग में सुलगती कल्पना ने अपने ही रिश्ते के महेश नाइक से राब्ता किया और साजिश की और सोचा कि अगर रोहिणी रोहिणी को ही मार दिया जाए, यानी कि दरमियान के कांटे को ही हटा दिया जाए, तो फिर प्रशांत मुझे ही मिल जाएगा। महेश नाइक ने और दिगर तीन अफरादों को इसमें शामिल किया। तमाम साजिश को अंजाम देने के लिए कल्पना ने हरी झंडी दिखाई तो कत्ल की वारदात को अंजाम दिया गया, पर रोहिणी के साथ राजश्री को नाहक अपनी जान गंवानी पड़ी। रोहित नागप्पा वड्डर, राहुल मारुति पाटिल ने रोहिणी पर हमला किया, पर हमलावरों से छुड़ाने के लिए राजश्री आगे बढ़ी तो इस पर भी वार करना पड़ा। बेलगाम ग्रामीण पुलिस काबिल मुबारकबाद है, जिन्होंने महज पांच दिनों में कहानी को मंजर आम पर लाया। गिरफ्तार अफरादों में मास्टरमाइंड कल्पना, महेश, राहुल, रोहित, शानूर शामिल है। अक्सर गैर अखलाकी ताल्लुकात का नतीजा हमेशा इंतहाई शर्मनाक ही होता है। गुनाह आसान तो है, पर गुनाह में ही अजाब छिपा हुआ है। आजकल यह बात आम बनती जा रही है कि गैर अखलाकी ताल्लुकात को गुनाह समझा ही नहीं जा रहा। आज तकरीबन मोहल्लों में ऐसी वारदातों का नतीजा तलाक या फिर ऐसे शर्मनाक हादसों के जरिए पेश आता है। वालिदैन को चाहिए कि अपने बच्चों पर नज़र रखे। हद से ज़्यादा लड़कियों को आज़ादी माशरे की बदनामी का सबब बन सकते हैं। हर चीज़ का एक मियार होता है और शर्म हया का भी मियार है। ज़रूरत है इस पर नज़र रखने की। बेलगाम शहर में हुई धुआंधार बारिश ने एक बार फिर बेलगाम म्युनिसिपैलिटी स्मार्ट सिटी को बेनकाब किया है। बेलगाम शहर को स्मार्ट सिटी में तब्दील करने के दावे बार बार सुने जाते हैं, पर क्या शहर में सिर्फ एक घंटा मुस्तकिल बारिश होती है तो बाढ़ जैसे हालात बन जाते हैं? क्या पैगाम देता है यह पानी जो सड़कों पर खड़ा है? बेलगाम शहर में जुमा के रोज धुआंधार बारिश ने सड़कों को गोया तालाब बना दिया था।
घरों दुकानों में बारिश का पानी दाखिल हुआ, बीच बाजार में भी पानी जमा होना कारपोरेशन की नाकामी को ही बयान करता है। लिहाजा यह सवाल करना लाजिम होता है कि आखिर कारपोरेशन या स्मार्ट सिटी महकमा बार बार बारिश के पानी से तंग अवाम को निजात कैसे देगा। लिहाजा एक और वाकया आज पेश आया कि फ्रूट मार्केट के करीब पेट्रोल पंप से मोटरसाइकिल स्कूटरों में पेट्रोल की जगह पानी भरा गया, जिससे गाड़ियां बंद हुई। आखिरकार पेट्रोल मालिक को पूछने से इन्होंने बताया कि धुआंधार बारिश की वजह से पेट्रोल की टंकी में पानी दाखिल हुआ था। तकरीबन 10 से भी ज़ायद गाड़ियों को आखिरकार रिपेयर किया गया और पेट्रोल के पैसे दिए गए। पेट्रोल पंपों की जांच भी ज़रूरी है, क्या पेट्रोल में वाकई पानी दाखिल हुआ था या नहीं, इसकी तहकीक भी उतनी ही ज़रूरी है। आज बेलगाम शहर में हाथरस मामलों को लेकर कई तंजीमों ने एहतजाज किया। मोदी योगी हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी फरमाई। सैकड़ों की तादाद में दलित तंजीमों ने सख्त अल्फाजों में मोदी योगी की मजम्मत फरमाई। चन्नमा सर्कल में जमा होकर मोदी योगी के खिलाफ जमकर नारे लगाए गए। जय भीम टाइगर्स, भीम आर्मी, टीएसएस और दीगर तंजीमों ने एहतजाजी जुलूस का एहतमाम किया था। एहतजाज मोदी हुकूमत मुर्दाबाद, योगी मुर्दाबाद के नारे लगाए गए। प्रधानमंत्री ने अब तक सिवाय झूठ के और कुछ नहीं दिया है और सिर्फ जुमलेबाजी की है, धर्म की राजनीति कर इख्तदार हासिल किया है, ऐसा भी इन तंजीमों का कहना था। सभी तंजीमों की जानिब से डीसी बेलगाम को मुतालबा पेश किया गया। खबरों का सिलसिला यूं ही चलता रहेगा, देखते रहिए ITTEHAD NEWS। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।